रात में जब हम गहरी नींद में होते हैं तो सपनों में हमें एक दूसरी दुनिया का आभास होने लगता है। मानो आत्मा शरीर को छोड़कर पूरे संसार में भ्रमण कर रही है। स्वप्न शास्त्र के सपनों की कई श्रेणियां होती हैं। कई सपने हमें प्रसन्नता प्रदान करते हैं तो कुछ सपनों को देखकर हम भयभीत हो जाते हैं और हमारी नींद खुल जाती है। कई बार हम सपने में उन लोगों को देख लेते हैं जो कभी हमारे बहुत करीबी थे पर अब इस दुनिया में नहीं हैं। तो कई बार जिंदा लोगों को भी मरा हुआ देख लेते हैं। मृत व्यक्ति हमारे सपने में आकर कुछ कहना चाहते हैं। आइए जानते हैं ऐसे सपनों का क्या है मतलब। यदि घर का कोई सदस्य बीमार होकर स्वर्गवासी हो और सपने में आपको स्वस्थ दिखाई दे तो इसका अर्थ है कि मरने के बाद उनका जन्म किसी अच्छे स्थान पर हो चुका है। इस तरह वे ये संकेत देते हैं कि अब आप उनके बारे में सोचकर खुद को तकलीफ न दें। इसे स्वप्न शास्त्र में आश्वासन स्वप्न का नाम दिया गया है। यदि आपके किसी अपने व्यक्ति का स्वर्गवास हो गया हो और सपने में वह आपको बीमार दिखाई दे तो यह संकेत दिखाता है कि वह आपसे कोई इच्छा व्यक्त करना चाहते हैं। इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि स्वर्गवास होने से पहले उनकी कोई प्रबल इच्छा थी जिसे वह पूरा करना चाहते थे लेकिन कर नहीं पाए। तो यदि संभव हो तो आपको उस इच्छा को अवश्य पूरा करना चाहिए। इससे स्वर्गवासी व्यक्ति की आत्मा को शांति प्राप्त होती है। यदि सपने में कोई जीवित व्यक्ति मृत दिखाई दे तो उसे देखकर हम घबरा जाते हैं, जबकि स्वप्न शास्त्र के अनुसार जीवित व्यक्ति को मरा हुआ देखना उसकी आयु में वृद्धि का सूचक होता है। ऐसे सपने को बुरे सपने की श्रेणी में नहीं रख सकते। कई बार आपने देखा होगा कि सपने में आपके स्वर्गवासी परिजन दिखते तो हैं, लेकिन कुछ बोलते नहीं हैं। ऐसे सपने को हम लोग समझ नहीं पाते हैं। स्वप्न शास्त्र में बताया गया है कि ऐसे सपने में हमारे परिजन हमें हमारे जीवन में चल रही गतिविधियों के बारे में आगाह करते हैं। अर्थात या तो हम वर्तमान में कुछ गलत कार्य करने जा रहे हैं या फिर कोई गलत कार्य करने के बारे में सोच रहे हैं। यदि सपने में हमारे मृत परिजन आकर हमें आशीर्वाद दें और कुछ बोले नहीं तो ये संकेत है कि आप जो कार्य कर रहे हैं या फिर करने के बारे में सोच रहे हैं उसमें आपको शत प्रतिशत सफलता हासिल होने वाली है। यदि सपने में मृत परिजन उदास मुद्रा में दिखाई दे या फिर आपको आभास हो कि हमारे द्वारा किए गए कार्य से वह खुश नहीं है तो हमें ऐसे कार्य करने ही नहीं चाहिए या फिर बहुत सोच समझकर सावधानी पूर्वक करने चाहिए।
यदि हमारे कोई स्वर्गवासी परिजन हमें मृत्यु के बाद हमसे कहीं बहुत दूर जैसे आकाश में या कहीं और दिखाई दें तो ये संकेत है कि उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो चुकी है। यदि सपने में मृत परिजन आपको अपने या अपने घर के बहुत करीब दिखाई दे तो यह संकेत है कि वह अपने परिवार से अभी तक मोह नहीं छोड़ पाए हैं और आपके परिवार को छत्र छाया में आज भी रखना चाहते हैं। ऐसा आपको आभास हो तो परिजन के निमित्त आपको रोजाना गाय को दो रोटी खिलानी चाहिए। अमावस्या के दिन भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने से पितरों के आशीर्वाद से आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है।